यलकम टू बेंकिंग प्रोसेस गाइस आजके इस वीडियो में हम जानने वाले हैं AU LIT क्रेडिटकर के बारे में इस क्रेडिटकर में आपको क्या benefit मिलता है क्रेडिटकर के क्या feature है reward system क्या है क्रेडिटकर के लिए Pee and Charges क्या है Total detail इस वीडियो में explain करने वाले है वीडियो की information सबसे पहले मिल पाए तो guys information share करने से पहले आप वीडियो के side में देख लिजिए हमने recently AULIT credit card के लिए apply किया था हमारा credit card है वो successfully approved हो चुका है 1,75,000 की limit मिली है और हमारा credit card blue dart की साहता से home address पर आ रहा है credit card receive होते ही मैं आपको unpacking video भी provide करूँगा तो guys आईए topic पर हम चलते हैं तो guys सबसे पहले हम इसके customize benefit के बारे में जानेंगे AU bank का ये पहला credit card है जिसको आप अपने according customize भी कर सकते हैं customize benefit में आपको मिलेगा क्या जो भी आपकी shopping होती है जिस भी way में आपकी shopping ज़्यादा होती है उसको आप customize में ले सकते हैं वहाँ पर आपको ज़्यादा reward point दिया जाएंगे like आप online shopping ज़्यादा करते हैं recharge bill payment book my show या फिर hotel booking करते हैं आपके जितने भी जिस way में आपके ज़्यादा expenses है वो credit card के तो अगर आप spend करेंगे तो आपको यहाँ पर 10x और 5x reward point दिया जाएंगे online domestic and international retail transaction पर 10x और 5x reward point आपको दिया जाएंगे POS और contactless transaction आप करेंगे domestic और international retail transaction पर आपको reward point दिया जाएंगे जो भी आपके transaction की value होगी लेकिन आपको यहाँ पर कुछ transaction पर reward point नहीं दिया जाएंगे cash withdrawal, fuel, EMI transaction यह eligible नहीं है इन reward point को earn करने के लिए और आपको यहाँ पर fuel surcharge waiver भी दिया जाएगा 1% का आपको यहाँ पर fuel surcharge waiver देखने को मिलेगा लेकिन आपका जो credit card से transaction है वो 400 से above होना चाहिए और 5000 के under होना चाहिए तो ही आपको यह benefit है वो 1% का fuel surcharge waiver दिया जाएगा आपको इस credit card में additional 5% और 2% का cash back दिया जाता है तो इस cash back को आप कैसे earn करेंगे यह भी आप देख लिजिए अगर आप अपने credit card से 90 days के अंदर अंदर credit card मिलने के बाद आप अगर 3 transaction करते हैं तो आपको यहाँ पर extra cash back भी देखने को मिलेगा and guys आपको यहाँ पर per 100 rupees पर एक reward point दिया जाएगा आप यहाँ से maximum cash back है वो 500 का ले सकते हैं लेकिन आपके transaction की minimum value 7500 होनी चाहिए यह period आपका 30 days का है तो यहाँ पर आप spend कर सकते हैं and additional अगर 2% cash back की बात करें तो यहाँ पर आप 3 transaction करेंगे 90 days के अंदर तो यहाँ पर आपको 2% का cash back दिया जाएगा and 2% cash back के साथ अगर आप retail spend करेंगे तो आपको यहाँ पर reward point है वो एक दिया जाएगा per 100 rupees spend पर और यहाँ पर आप minimum अगर 10,000 को spend कर लेते हैं तो आपको यहाँ पर maximum cash back 1,000 का दिया जाएगा और इसका जो timing period है वो 30 days का है तो यहाँ इस credit card का जो reward system है तोड़ा टेकनिकली है तो आप AU bank की website पर visit करके भी इस credit card से related information ले सकते हैं बाकी इस credit card में आपको 4 complimentary airport launch access मिलेगी और जैसा कि मैंने आपको starting में ही बताया है इस credit card की जो membership है वो lifetime free है ना तो इसका कोई issue charge है ना ही कोई इसका annual charge है यह credit card आपके लिए lifetime free card है इस credit card को आप apply करके enjoy कर सकते हैं तो जैस यहाँ पर मैं आपको suggest करूँगा अगर आपका credit score, civil score, 750 से above है तो आप इस credit card को apply कर सकते हैं आपके approval के chances रहेंगे बाकी credit card approve होना, decline होना यह bank के उपर है उनकी term and condition पर depend करता है वीडियो के description में link है उस link के तुरूँ आप apply कर सकते हैं तो हमारा card भी approve हुआ है जब card की delivery हो जाएगी मैं आपको unpacking video भी provide कर लूँगा